हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम हमारे फार्म का ओवरव्यू दिखाने वाले हैं। इस फार्म पे हमने कुछ बछड़ियों को खुला छोड़ रखा है, आप देख सकते हैं, जिसमें सारे फीमेल काफ हैं, केवल एक ही मेल काफ है। देख सकते हैं जर्सी ब्रीड है, HF COWS हैं और कुछ मिक्स ब्रीड भी हैं। और देख सकते हैं आप। और एक एक करके हम गायों के बारे में बताने वाले हैं। देखिए हमारी ये फर्स्ट टाइमर cow है जो जिसका मिल्क इस बार कर रही हैं लगभग 24 लीटर पर डे। और, और एआई करवाए हुए इसको एक महीना हो गया है। ये दूसरे नंबर पे हम दिखा रहे हैं एक और सेकंड टाइमर cow, जिसका भी एआई को लगभग एक महीना हो चुका है और इसने 20 लीटर मिल्क किया है, अभी कुछ 18 के आसपास चल रही है। और एक और दिखाने वाले हैं हम सेकंड टाइमर, जो हमने लोकली परचेस किया हुआ है और इसको कंसीव करे हुए हो चुके हैं 3 से 4 मंथ और इसने अभी 20 लीटर किया है मिल्क। और ये एक और हमारी गाय है जो जयपुर से हमने परचेस करी हुई है, इसका मिल्क था एक टाइम का 9 लीटर और दोपहर का 9 लीटर और शाम का 9 लीटर। पर ये जयपुर से गर्मी में आई हुई थी थोड़ी सी, तो इसकी तबीयत थोड़ी बिगड़ चुकी थी, जिसके कारण ये अभी सुधर चुकी हैं और इसका मिल्क 10 लीटर पर डे चल रहा है। और अगली गाय हमारी ये हैं जो सेकंड टाइमर में है, एक महीना भी आए हुए हो चुका है और हमने अभी अभी परचेस करी है और अभी मिल्क इसका कम ही है, 16 लीटर के आसपास दिन का चल रहा है। अभी सारी गायों की मिल्किंग कर दी है हमने। ये देखिए सेकंड टाइमर जिसको एआई करवाए एक महीना हो चुका है और इसका मिल्क 24 लीटर पर डे चल रहा है अभी। ये देख सकते हैं आप, ये थोड़ी सी अभी गंदी हो चुकी हैं सारी गायें, पर इतनी भी नहीं है।
और ये एक देखिए ड्राई पीरियड में चल रही है, ये थर्ड टाइमर है और इसने 25 लीटर इस बार किया है और लगता है इस बार अगली बार करेगी ये लगभग 30 के आसपास कर देगी पूरे दिन का, क्योंकि ये अभी एक महीना पेंडिंग है इसका। देखिए हमारी अगली गाय, ये भी हमने अभी परचेस करी है और इसको भी लगभग एक महीना वो बच्चा इसी का है, फीमेल काफ है, एक महीना हो चुका है इसको। और देखिए अडर का साइज़ बहुत ही बढ़िया है और थोड़ा सा अंधेरा भी हो चुका है, शाम के समय हम वीडियो बना रहे हैं। देखिए आप अडर का साइज़, काफ़ी अच्छा अडर इसने बना रखा है और मिल्क इसका 20 लीटर पर डे चल रहा है, अभी बढ़ेगा। और ये हमारी थोड़ी सी अगली गाय है और थोड़ी सी लाइट की समस्या है यहाँ पे, समस्या तो नहीं पर अंधेरा हो चुका है। ये भी अभी परचेस करी हुई है, लगभग 40 दिन इसको भी आए हो चुका है। ये हमने जहाँ से परचेस करी है वहाँ पे इनकी केयर सही नहीं था, इसी वजह से थोड़ा सा मिल्क कम कर रही हैं अभी। ये लगभग 18 लीटर पर डे का मिल्क कर रही हैं, बढ़ जाएगा। और हमारी एक और फर्स्ट टाइमर है ये वाली, इसने 18 लीटर पर डे किया है अभी और ये भी ड्राई पीरियड में चल रही है, देख सकते हैं आप। ड्राई पीरियड में इसका भी लगभग एक महीना पेंडिंग है। और एक और हैं गाय अपने पास, यह सेकंड टाइमर जिसने 24 से 25 लीटर पर डे का किया है और अभी चल रहा है। इसने कंसीव नहीं किया है, इसको कल हम एआई करवाएंगे। और ये था हमारे फार्म का ओवरव्यू। अभी जगह तो बहुत पड़ी है फार्म पे, पर इसको कुछ मॉडर्न तरीके से बनाना है। ये भूसे का स्टॉक है और ये हमारे पशु आहार का स्टॉक है। ये एक फीमेल काफ है, देख सकते हैं। हमने अभी ये ड्राई फीड तो रख दिया है सवेरे मॉर्निंग के लिए। हम सवेरे उठते हैं चार चालीस पे और शुरू करते हैं इनका फीडिंग। ये एक और मेल काफ है। फीडिंग के बाद में हम फीडिंग के साथ साथ इनका मिल्किंग भी कर लेते हैं। यहाँ पे पशु आहार को सवेरे के लिए गला के भिगो के देते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ मशीनरी और रखी है, मिल्किंग की मशीन, ये पाइप आप देख सकते हैं। और बच्चों का आप देख चुके हैं, वहाँ पे भी कुछ सुखले का स्टॉक है। ये हमारे फार्म का ओवरव्यू है और हम कुछ स्पेशल वीडियो लेके आने वाले हैं। ये मिल्किंग की पाइपलाइन है और हम अभी फार्म को पूरे को मॉडर्न तरीके से ले जाने वाले हैं। आपको एक बार और इस गाय को दिखा देते हैं। इसका अडर देखिए आप, बहुत ही शानदार अडर बनाया है इसने, देख सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों, हम बनाएंगे कुछ विस्तृत में वीडियो आगे आने वाले हैं, जिसमें डेयरी फार्म से संबंधित जानकारी और हमारा डेली का रूटीन, फार्म पे क्या चल रहा है और फार्म से संबंधित कुछ जानकारियाँ, cow कहाँ से परचेस करें, अच्छी गाय का सिलेक्शन कैसे करें। अभी शुरुआत हमने अभी किया है, लगभग छः महीने हुए हैं। और पहले हमारे पास आठ गायें थी, अभी तीन हम लोगों ने परचेस किया है। एक एक पीछे खड़ी वो और एक और जो खड़ी है वो। बढ़ाएंगे हम पचास से सौ गायें तो लेके जाने का प्लान है। कुछ मिल्किंग के बाय प्रोडक्ट्स भी हम लोग का विचार कर रहे हैं, देखिए होता क्या है, कोशिश तो पूरी रहेगी। बाकी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।